जादूगरनी ने कहा कि तुम क्या यह चाहते हो कि मैं उसे मारना बंद कर दूं और उसे पहले जैसी स्थिति में ले आऊं? अगर तुम्हारी खुशी इसी में है तो मैं अभी ऐसा कर सकती हूँ। हबशी बने हुए बादशाह ने कहा कि मैं सचमुच यही चाहता हूँ कि तू ऐसी इसी समय जाकर उसे दुख से पूरी तरह छुड़ा दे ताकि उसकी चीख पुकार से मेरे आराम में विघ्न न आए न पड़े। रानी ने शौचागार के एक कक्ष में जाकर एक प्याले में पानी लेकर उस पर कुछ मंत्र फूंका कि वह उबलने लगा। फिर वह उस कक्ष में गई जहां उसका पति था और उस पर वह पानी छिड़क कर बोली, यदि परमेश्वर तुमसे अत्यंत अप्रसन्न है और उसने मुझे तुझे ऐसा ही पैदा किया है कि इसी सूरत में हर रह, किंतु ते यदि तेरा स्वाभाविक रूप यही यह नहीं है तो मेरे जादू से अपना पूर्व रूप प्राप्त कर ले। रानी के यह कहते ही वह बादशाह अपने असली रूप में आ गया और प्रसन्न होकर उठ खड़ा हुआ। रानी ने कहा कि तू खैरियत चाहता है तो फौरन यहाँ से भाग जा, फिर कभी यहाँ आया तो जान से मार दूंगी। वह बेचारा चुपचाप निकल गया और एक और इमारत में छुप कर देखने लगा कि क्या होता है। रानी वहां से फिर शौचागार में आई और हबशी बने हुए बादशाह से बोली कि जो तुम चाहते थे वह मैंने कर दिया, अब तुम उठ बैठो जिससे मुझे चैन मिले। बादशाह हबशियों जैसे स्वर में बोला, तुमने जो कुछ किया है उससे मुझे आराम हो आराम तो मिला है, लेकिन पूरा आराम नहीं। तुम्हारा अत्याचार अभी तुम्हारा अत्याचार अभी पूरी तरह से दूर नहीं हुआ है और मेरा चैन अभी पूरा नहीं मिला लौटा है। तुम्हारे सारे नगर को उजाड़ रखा तुमने सारे नगर को उजाड़ रखा है और उसके निवासियों को मछली बना दिया है। हर रोज आधी रात को सारी मछलियां पानी से नि, सिर निकाल निकाल कर हम दोनों को कोसा करती हैं। इसी कारण मैं निरोग नहीं हो, हो पाता हूँ। तुम पहले शहर और उसके निवासियों को पहले जैसा बना दो, फिर मुझसे बात करो। यह करने के बाद तुम अपनी अपनी बाहों का सहारा देकर मुझे उठाना। रानी इस बात पर भी तुरंत राजी हो गई। वह तालाब के किनारे गई और थोड़ा सा अभिमंत्रित जल उस तालाब पर छिड़क दिया। इससे वे सारी मछलियां नर नारी बन गए और तालाब की जगह सड़कों, मकानों और दुकानों में से भरा नगर बन गया। बादशाह के साथ आए दरबारी और अंगरक्षक, जो उस समय तक वापिस अपने नगर नहीं गए थे, इस प्रकार अपने को अपने देश से बहुत दूर एक बिल्कुल नए शहर में देखकर अत्यंत आश्चर्यचकित हो गए। सब कुछ पहले जैसा बनाकर वह जादूगरनी फिर शोकागार में गई और हंसी खुशी से चहकते हुए कहने लगी कि प्यारे, तुम्हारी इच्छा अनुसार मैंने सब कुछ पहले जैसा ही कर दिया है ताकि तुम पूर्णतः स्वस्थ और निरोग हो जाओ। अब तुम उठो और मेरे हाथ में हाथ देकर चलो। बादशाह ने हबशियों के स्वर में कहा कि मेरे पास आओ। अब वह पास गई। बादशाह बोला, और पास आओ। वह उसके पास बिल्कुल वह उसके बिल्कुल पास आ गई। बादशाह ने उसकी बादशाह ने उछलकर जादूगरनी की बाहें जकड़ ली और उसे एक क्षण भी संभलने के लिए न दिया और उस पर इतनी जोर से तलवार चलाई कि उसके दो टुकड़े हो गए। बादशाह ने उसकी लाश भी उसी कुएं में डाल दी जिसमें हबशी की लाश फेंकी थी। फिर बाहर निकलकर Kaale द्धीपो के बादशाह को खोजने लगा। वह भी पास के एक भवन में छुपा हुआ उसकी प्रतीक्षा कर रहा था। आगंतुक बादशाह ने उससे कहा, अब किसी का डर न करो, मैंने रानी को ठिकाने लगा दिया है। Kaale द्धीपो के बादशाह ने सविनय उसका आभार प्रकट किया और पूछा, अब आप का इरादा क्या अपने नगर को जाने का है? उसने जवाब दिया कि नगर की नगर ही जाऊंगा, लेकिन तुम अभी हमारे साथ चलो, हमारे महल में कुछ दिन भोजन और आराम करो, फिर अपने Kaale द्धीपो को चले जाना। जव जवान बादशाह ने कहा, क्या आप अपने नगर को यहाँ से निकट समझे हुए हैं? उसने कहा, इसमें क्या सही संदेह है, मैं तो चार पांच घड़ी के अंदर ही तुम्हारे महल में आ गया था। Kaale द्धीपो के बादशाह ने कहा, आपका देश यहाँ से पूरे एक वर्ष की राह पर है। उस जादूगरनी ने अपने मंत्र बल से मेरे देश को आपके देश के निकट पहुंचा दिया है। अब मेरा देश फिर अपनी जगह पर वापिस आ गया है। आगंतुक बादशाह को कुछ चिंता हुई। Kaale द्धीपो के बादशाह ने कहा, यह दूरी और निकटता कुछ बात नहीं।
है। मैं आपके उपकार से जीवन भर अक्षुण्ण नहीं हो सकता। आगंतुक बादशाह अब भी चकराया हुआ था कि अपने देश अपने देश में से इतनी दूरी कैसे पहुँच गया। Kaale द्धीपो के बादशाह ने कहा कि आप तो आपको इतना आश्चर्य क्यों हो रहा है? आप तो उस स्त्री के जादू की शक्ति स्वयं ही देख चुके हो। आगंतुक बादशाह बादशाह ने कहा कि खैर, अगर दोनों देशों में इतनी दूरी है तो तुम मेरे देश न जाना चाहो तो न चलो, लेकिन मेरे कोई पुत्र नहीं है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि मैं तुम्हें अपने देश का युवराज भी बना सक बना दूँ, ताकि मेरे मरणोपरांत मेरे राज को भी तुम संभालो। Kaale द्धीपो को के बादशाह ने यह स्वीकार कर लिया और दिन तीन सप्ताह की तैयारियाँ के बाद सेना और कोष का प्रबंध करके आगंतुक बादशाह के साथ उसकी राजधानी के लिए उसके साथ रवाना हुआ। उसने सौ ऊँटों पर भेंट की बहुमूल्य वस्तुएँ लदवाई और अपने पचास विश्वस्त समातों और भेंट का सामान लेकर वह आगंतुक बादशाह के साथ उसकी राजधानी की ओर रवाना हुआ। जब उस बादशाह की राजधानी कुछ दिन की राह पर रह गई तो हरकारे भेजे भेज दिए गए कि बादशाह के पुनरागमन का निवास करके उसके भृत्यों और नगर निवासियों को दे दी। जब वह अपने नगर के निकट पहुँचा तो उसके सारे सरदार और दरबारी उसके स्वागत को नगर के बाहर आए और बादशाह की वापसी बादशाह की वापसी पर भगवान को धन्यवाद देने के बाद बताया कि राज्य में सब कुशल हैं। नगर में पहुँचने पर बादशाह का नगर निवासियों ने हार्दिक स्वागत किया। बादशाह ने पूरा हाल कह कर Kaale द्धीपो के बादशाह को अपना युवराज बनाने की घोषणा की और दो दिन तक बाद उसे समारोह पूर्वक युवराज बना दिया और समातु दरबारियों ने युवराज को भेंट दी। कुछ दिन बाद बादशाह और युवराज में मछुआरे को बुलवाकर उसे अपार धन दिया, क्योंकि उसी के कारण युवराज का कष्ट कटा था।